दोस्तो आप लोग देख सकते हूँ, मैं अपने फोन पे आपसे यहाँ पे एक जोए पेमेंट कर रहा था, मेरा पेमेंट यहाँ पे फेल्ड हो चुका है, पैसा ट्रांसपर नहीं हुआ है, आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे लिखके आ चुका है, योर बैंक है से बात करो तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर यह दिक्कत काफी लोगों को हो रही है फोन पे आप पे काफी लोगों का यहां पर बैंक जो है ब्लोक हो जा रहा है जिसके वजाएसे लोग परिसान हो जा रहे हैं उनको समझ नहीं आ रहा कि अब हम क्या करें अब हम प करने में तो इसका मतलब है कि आपको जो बैंक एकाउंट है यहां पर फ्रिज कर दिया गया है यूप एट रॉप एकाउंट करने के लिए अभी यूप एए से अपने बैंक करके यहाँ पर कोई भी ट्राइक्शन नहीं कर पाऊंगे विसिकली यह जिए तभी होता है जब आप ज़्यादा ट्रा ट्राइक्शन करते हो यूपी यूच करके तो कभी-कभी बैंक वाले जूहें आपके bank account पे यहाँ पर UPI transaction पे रोक जो है लगा देते हैं अगर आपको इसको सही करवाना है तो इसके लिए आपको अपने branch पे जाना होगा वहाँ पे उनको बताना होगा तब जाके वो लोग जो है आपका UPI का feature जो है अनलोग करेंगे तब ही आप जो है UPI से अपने bank account को य KYC के वज़ा से यहाँ पे freeze कर दिया गया है तब ही आप जो है transaction नहीं कर पा रहे हूँ तो गैस अगर आपको आपके bank account से UPI से transaction करने पे ऐसी कोई दिक्कत आ रही है तो इसका जो है एक ही solution है कि यहाँ पे आपको अपने main branch जाना होगा जहां पे आपका bank account है वहाँ पे जाक आपके bank account पे यहाँ पे यह जो है लोग किया गया है किस वज़ा से आप जो है transaction नहीं कर पा रहे हो और इसको सही करवाने के लिए आपको आगे जो है क्या करना होगा तो यह चीज आपको वह लोग बता देंगे तो आप जो है कर देना फिर आप जो है transaction कर पाऊगे और other बैंक एकाउंट पे तो इसको जाके आप जो है अपने ब्रांच पे पता कर लेना वहीं पिर आपको सोलुसन जो है मिल जाएगा आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीसर वीडियो को लाइक करना ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लेना